नमस्कार, INBCN News की प्रदेश के खबरों में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। साथ ही INBCN News की ओर से आप सभी दर्शकों को नवरात्रि उत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। तो डालते नजर है आज के प्रदेश के खबरों पर। कासगंज उत्तर प्रदेश में उनसत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में आज इकतीस हजार छह सौ इकसठ अभ्यर्थियों को नियुक्त पत्र दिया गया। इसी के चलते जनपद कासगंज में आज प्रभारी मंत्री व उत्तर प्रदेश के पर्यावरण, वन तथा जलवायु परिवर्तन विभाग राज्य मंत्री अनिल शर्मा कासगंज कलेक्ट्रेट पहुंचे।
प्रभारी मंत्री अनिल शर्मा सबसे पहले एनआईसी कार्यालय में आयोजित उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की वीसी में सम्मिलित होकर पांच अभ्यर्थियों को जहां नियुक्ति पत्र सौंपा, तत्पश्चात उन्होंने कलेक्ट्रेट सभागृह में आयोजित कार्यक्रम में अन्य सभी 90 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा। इस दौरान उन्होंने नवनियुक्त अध्यापकों को नए जीवन की शुरुआत करने की बधाई देते हुए कहा कि यह सरकार की बहुत बड़ी उपलब्धि है। प्रदेश सरकार हमेशा रोजगार के प्रति संजीदा रहती है। न्याय प्रक्रिया के चलते जो भर्ती अटकी थी वह आज पूरी हुई। साथ ही जो अन्य भर्तियां रुकी हुई है जल्द ही उन्हें भी पूरा किया जाएगा। वहीं उन्होंने कहा कि गुरु का स्थान सर्वोपरि है। नए जीवन में गुरु के रूप में सेवा करे तो जीवन भर सम्मान मिलता रहेगा। देश के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण जिम्मेदारी निभाने का संकल्प ले। वहीं मीडिया द्वारा जनपद में अलीगढ़ निजी चिकित्सकों द्वारा आधा दर्जन से ज्यादा फर्जी निजी चिकित्सालय खोलने व बीते तीन दिन पूर्व नगर के निजी अस्पताल दिव्या ड्रामा सेंटर पर मरीजों की जान से हुए खिलवाड़ की शिकायत मिलने पर भी सीएमओ द्वारा कार्रवाई न करने के सवाल पर उन्होंने कहा कि उन्हें इस मामले की जानकारी नहीं है। जानकारी करके उन्हें जांच करवाकर दोषियों के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी।
फिरोजाबाद टुंडला पहुंचे बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह, कार्यकर्ताओं से की प्रत्याशी को जिताने की अपील।
फिरोजाबाद टुंडला पहुंचे बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह कार्यकर्ताओं से प्रत्याशी को जीतने की अपील की। पत्रकारों के सवालों के जवाब में बोले कि स्वतंत्र देव सिंह योगी सरकार में कानून व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त करेंगे। विद्युत आपूर्ति भी जनता को भरपूर मिल रही है। कांग्रेस का काम राजनीति करने का है, लेकिन हमने दलित, वंचितों और मजदूरों के लिए काम किया है। बीजेपी प्रत्याशी प्रेमलाल सिंह धनगर ने किया नामांकन, अपनी जीत का दावा करते हुए बोले कि कोई टक्कर में नहीं है। बीजेपी प्रत्याशी ने खारे पानी की समस्या के लिए दिया जनता को आश्वासन, गंगा जल की आपूर्ति लाना होगा पहला काम। फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।
फिरोजाबाद के थाना शिकोहाबाद क्षेत्र में अंतर्गत राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान शिकोहाबाद में वरिष्ठ समाज सेवी रविंद्र सिंह के नेतृत्व में किया गया वृक्षारोपण। वृक्षारोपण कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए मुख्य अतिथि के रूप में नायब तहसीलदार अवनीश कुमार शिकोहाबाद रहे उपस्थित।
इस शुभ अवसर पर विद्यालय के अरविंद सिंह, ईश्वर चंद, रवि कुमार, दिनेश बघेल, रविंद्र संतोष कुमार, राकेश कुमार, अनुपम कुमार, मोहन सौरभ यादव, सोनू यादव अन्य लोग भी बड़ी पैमाने पर उपस्थित। फिरोजाबाद के शिकोहाबाद में नायब तहसीलदार अवनीश कुमार ने बताया कि पर्यावरण को जिंदा रखने के लिए प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन में अधिक से अधिक पौधे लगाने चाहिए, क्योंकि पर्यावरण हमारी जिंदगी का एक अहम हिस्सा है। इसके बगैर हमारी जिंदगी में कोई महत्व नहीं रहता। जहाँ पर देखा जा रहा है पर्यावरण नष्ट होने से अनेकों अनेक प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। तमाम बीमारियां सामने आ रही हैं। इन सभी समस्याओं से निजात पाने के लिए प्रत्येक मनुष्य को अपने जीवन में अधिक से अधिक पौधे लगाने चाहिए, जिससे वायुमंडल शुद्ध हो और आने वाले समय में मानसून के द्वारा अच्छी बारिश हो सके। एवं प्रधानाचार्य के डी शर्मा ने इस दौरान बताया कि आज से हम अपनी जिंदगी में एक लक्ष्य पर निशाना साधते हैं और कम से कम प्रतिवर्ष पांच पौधे लगाने का संकल्प लेते हैं। पर्यावरण बढ़ाना है और सृष्टि को बचाना है।
औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में यहाँ के प्रिंसिपल महोदय ने एक अवसर दिया, अपने अपने यहाँ कार्यक्रम रखा था वृक्षारोपण का, जो पर्यावरण शुद्धता के साथ साथ एक ये भी संदेश देता है कि लोगों को इस पक्ष में जागरूक होने की ज़रूरत है। और उनका एक अच्छा कार्यक्रम था पर्यावरण के लिए भी, समाज के लिए भी, और यहाँ आके ये अवसर देने के लिए मुझे बहुत अच्छा।
फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।
कन्नौज में दबंगों से परेशान एक महिला ने पुलिस से न्याय की गुहार लगाई। शोहदे पहले महिला से फोन पर छेड़छाड़ करते थे, लेकिन हद तो तब हो गई जब उन्होंने खत के जरिए अश्लील सामग्री भेज दी। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर दबंग शोहदों की तलाश शुरू कर दी है।
दरअसल मामला कन्नौज के गुरसहायगंज कोतवाली क्षेत्र के एक गांव का है। यहां का प्रवीण अपने तीन दोस्तों के साथ गांव की एक विवाहित महिला से छेड़छाड़ करता था। कहीं से इन लोगों को महिला का मोबाइल नंबर भी हासिल हो गया और उससे वह छेड़छाड़ करने लगा, जिसे लेकर महिला के ससुराल जनों का दबंगों से झगड़ा भी हुआ। मामला पुलिस तक पहुंचने से पहले ही कुछ ग्रामीणों ने समझौता करा दिया। इसके बाद दबंगों की हिम्मत और भी बढ़ गई। आज एक शोहदे नए घर में घुसकर महिला को खत और लिफाफा पकड़ा दिया। महिला ने जब लिफाफा खोला तो वह चौंक गई। दरअसल लिफाफे में अश्लील सामान भरा हुआ था। महिला ने पूरी बात अपनी सास को बताई और दबंगों पर कार्रवाई के लिए पुलिस को तहरीर दी।
मेरे को परेशान करता है, फ़ोन करता है, वो कम से कम पंद्रह दिन से कर रहा है। वो बोलता है तेरे को हासिल करना तो मुझे बहुत पसंद है और गलत गलत लेटर लिख के आज भेजा। आज तो पानी सर से ऊपर चढ़ा गया। बहुत गलत गलत लिखा, मैंने तो देखा भी नहीं है।
कन्नौज से नासिर हुसैन की रिपोर्ट।
नगर निगम की जमीन पर अवैध रूप से बोई गई आलू की फसल पर चला निगम का बुलडोजर।
नगर निगम की जमीन पर अवैध रूप से बोई गई आलू की फसल पर चला निगम का बुलडोजर। जी हां, ग्राम घोसीपुर में नगर निगम के कमीले की खाली पड़ी भूमि लगभग पंद्रह हजार वर्ग मीटर पर घोसीपुर के रहने वाले फैजाब नाम के व्यक्ति द्वारा अवैध रूप से आलू की फसल की बीज बो दी गई। सूचना मिलते ही नगर निगम से लेखापाल राजकुमार, लेखापाल रुद्रेश कुमार तथा लेखपाल कुंवर पाल प्रवर्तन दल की टीम के साथ जेसीबी लेकर आज सुबह 11 बजे गांव घोसीपुर पहुंचे और जेसीबी से पूरे खेत की मढ़ाई कर कर पंद्रह हजार वर्ग मीटर सरकारी जमीन को कब्जा मुक्त कराया। नगर निगम से प्रवर्तन दल की टीम में सेवानिवृत्त लेफ्टिनेंट प्रवीण कुमार, जसवंत तोमर, हवलदार रुपेश, सुनील अथाना, हवलदार अनिल भंडाना तथा सनोज कुमार आदि लोग शामिल रहे। इससे पहले आज सुबह नगर निगम टीम ने भोला रोड पर गांव खंडोली में खसरा संख्या सात आठ तीन में चौबीस सौ वर्ग मीटर सरकारी जमीन पर मटेरियल रिकवरी प्लांट हेतु चार दीवारी का निरीक्षण किया तथा उक्त प्लांट हेतु रास्ते पर एक नवनिर्मित अवैध दीवार ध्वस्त की।
उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में चाइनीज दीपकों का बहिष्कार करने और गौशालाओं की आय बढ़ाने के लिए जनपद हापुड़ के गढ़मुक्तेश्वर के गांव सैदपुर में युवक और महिलाएं गाय के गोबर से दीपक बनाने का काम कर रही है, जिसमें महिलाओं को रोजगार के साथ साथ गोपालकों की आय भी बढ़ाई जा रही है। गोबर के दीपक से यह वातावरण शुद्ध होगा, वही वैदिक परंपरा से भी लोगों को जुड़ने का काम किया जा रहा है। इसके साथ ही गाय के गोबर के दीपक बनाकर गांव की महिलाएं आत्मनिर्भर बनकर अपनी आय दुगनी कर रही है।
मान्यताओं के अनुसार गाय के अंदर करोड़ों देवी देवताओं का वास माना जाता है और गाय का मूत्र और गोबर भी शुद्ध माना जाता है और गाय के मूत्र लाल दवाइयों में भी लाया जाता है। इसके साथ ही अब की बार गाय के गोबर से भी दीपक बनाए जा रहे हैं, जिनको दिवाली के लिए तैयार किया जा रहा है। इस बार चाइनीज सामान और दीपकों का बहिष्कार होगा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर स्वदेशी को अपनाने पर जोर दिया जा रहा है, जिसको लेकर अब भारतवासी स्वदेशी सामान को अपनाना भी शुरू कर रहे हैं। एक और कुम्हारी कला को बढ़ावा दिया जा रहा है। वहीं गाय के गोबर से भी दीपक एवं मूर्ति बनाने का काम किया जा रहा है ताकि पर्यावरण की शुद्धता को बरकरार रखा जा सके। बताया जा रहा है कि इस बार दीपक अयोध्या भी जाएंगे और इसके साथ ही गांव की महिलाएं गोबर के दीपक बनाकर आत्मनिर्भर भारत को साकार करने जा रही हैं और प्रतिदिन गाय के गोबर के 200 से 250 दीपक बना रही हैं।
ये फर्मे हैं और उसके बाद क्या नाम है गोबर है और क्या नाम है फिर उसमें केमिकल है और क्या नाम है मट्टी है इस तरीके से बनाते हैं। बना देते हैं दो से दो से के आस पास बना देते हैं।
हमारा मेन मुख्य काम है इसमें गाय के गोबर से दिए बनाना। तो इसमें सर गाय के गोबर को लिया जाता है और उसको सुखाया जाता है, फिर उसको तैयार किया जाता है, उसमें ग्वार गम डाला जाता है, थोड़ी चिकनी मिट्टी। तो इसमें अस्सी परसेंट गाय के गोबर का यूज़ होता है। तो सर इससे इस तरह से हम आपने देखा होगा कि दिए का निर्माण करते हैं।
तो आज के प्रदेश के खबरों में वक्त चला है यही रुकने का। ताज़ा खबरें देखने के लिए आप देखते रहिए INBCN news. नमस्कार।